हेलो और डियर स्टूडेंट्स, एग्जाम्स को लेकर के एक बहुत अच्छा तरीका, किस प्रकार से आप तुक्का लगाने का सही तरीका अपनाएँ ताकि आप किसी भी एग्जाम को बहुत आसानी से क्रैक कर पाएंगे। ट्रिक्स है कि किस प्रकार से आपको एग्जाम क्वालिफाई कर पाएंगे। ये आपने देखा होगा कि काफ़ी छात्र कहते हैं कि हमने उसने उन्होंने पढ़ा भी नहीं लेकिन उसका एग्जाम क्लियर हो गया। तो वो क्या ट्रिक्स अपनाते हैं, किस प्रकार से वो अपने तुक्के लगाते हैं, ये सौ परसेंट सही है कि किसी भी एग्जाम को क्लियर करने के लिए आपको तुक्का लगाने का सही तरीका होना चाहिए। किस प्रकार से आप एग्जाम क्रैक कर पाएंगे, वो बेस्ट स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए आपकी स्ट्रैटेजी, किस प्रकार से आप एग्जाम में तुक्के लगाएं, वो आपको जानना बेहद ज़रूरी होता है। तो चलिए आप, आप आपको आज एग्जाम क्लियर करने का बेस्ट तरीका बता रहा हूँ कि किस प्रकार से आप एग्जाम को आसानी से क्लियर कर पाएंगे। इससे पहले यदि आपने ClickStudy चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप ClickStudy चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली प्रत्येक गवर्नमेंट नोटिफिकेशन और एग्जाम को लेकर कि किस प्रकार से आपको प्रिपरेशन करना है, किस प्रकार से आपको एग्जाम क्लियर करने हैं, सारी डिटेल्स आपको इसी चैनल पर मिल जाएंगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को जरूर लाइक करना, शेयर करना और अपने साथियों तक जरूर शेयर करना और अपने साथियों तक चैनल को जरूर पहुंचाना। और यदि आपको कोई भी इसमें प्रॉब्लम्स आए तो आप कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स जरूर करना। तो क्या होता है बेस्ट एग्जाम का तुक्का लगाने का तरीका? देखिए, सबसे पहले आपका एग्जाम्स होते हैं दो टाइप्स के होते हैं। पहला एग्जाम होता है objective type without negative marking, without negative marking. एक होता है नेगेटिव मार्किंग। आप ये कहेंगे कि नेगेटिव मार्किंग में तुक्का किस प्रकार लगाएं और जो बिना नेगेटिव मार्किंग है उसमें तुक्का कैसे लगाएं। तो आपको दोनों तरीके ले चलता हूं। ये नीचे वाला है, ये नेगेटिव मार्किंग है, ऊपर वाला है, इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो सबसे पहले यदि नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो ये आपको कंफर्म होना चाहिए कि जो एग्जाम्स में क्वेश्चन होते हैं वो सौ परसेंट आप सोल्व करें। दूसरी बात आती है नेगेटिव मार्किंग को लेकर के कि नेगेटिव मार्किंग में तुक्का मारें या नहीं। तो साथियों, नेगेटिव मार्किंग में तुक्का मारना बहुत ज़रूरी है। अब आप कहेंगे कि नेगेटिव मार्किंग में एग्जाम्स में नंबर कटेंगे यदि हमारे तुक्के सही नहीं होते। तो आपको बता दूं, किसी भी एग्जाम्स को लेकर के जैसे आपने one upon four negative marking होती है, यानी आपने एक क्वेश्चन सही किया और बाकी के चार क्वेश्चन गलत किए, यानी आपके पांच क्वेश्चन गलत किए और कोई मार्क्स नहीं कटा। ये है यदि एक बटे चार नेगेटिव मार्किंग है, वन अपॉन फोर। किसी भी एग्जाम की वन अपॉन फोर्थ है या वन अपॉन थर्ड है। वन अपॉन थर्ड का मतलब ये है कि आपने एक क्वेश्चन सही किया और तीन क्वेश्चन गलत किए तो आपके कोई मार्क्स नहीं कटेंगे। एज टू प्रोबेबिलिटी, प्रायिकता के नियम के अनुसार क्या नियम है? प्रायिकता का नियम है कि यदि आप कोई भी चार क्वेश्चन करते हैं तो आपका वन अपॉन फोर्थ यानी एक बटे चार क्वेश्चन सही होने की संभावनाएं कितने प्रतिशत है? सौ प्रतिशत है कि आप चार क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन करेंगे। ये आपका दिमाग भी कहता है, आपके माइंड की स्ट्रेटजी भी है और प्रोबेबिलिटी भी है, और अकॉर्डिंग टू मैथ्स के रूल के अनुसार कि वन अपॉन फोर्थ प्रोबेबिलिटी बनती है।
यानी आपने एक क्वेश्चन सही किया और तीन क्वेश्चन गलत होंगे यदि आप चार क्वेश्चन पर तुक्का मारते हैं तो आपके एक क्वेश्चन सही होगा और तीन क्वेश्चन गलत होंगे। यदि आपकी one upon third negative marking है तो आपका कोई मार्क्स नहीं कटेगा। यदि दूसरी बात, यदि आपने तुक्का मारा और आपके दो परसेंट सही हुए और दो परसेंट गलत हुए, तो जो one upon third negative marking है उसके अनुसार आपके कटे कितने मार्क्स, ओनली 1.32, और सही कितने हुए, दो दूनी चार मार्क्स, यानी चार मार्क्स सही हो गए, एक पॉइंट बत्तीस कट गया, तो भी आपके बच गए कितने, दो पॉइंट अड़सठ marks, sixty eight, two point six eight marks आपको अलग से प्राप्त हो गए। यदि आपकी नेगेटिव मार्किंग वन अपॉन फोर्थ चल रही है, लगभग वन अपॉन फोर्थ या वन अपॉन थ्री रहती है, आपका ने एक क्वेश्चन सही किया, चार क्वेश्चन गलत हो गए, तो आपका कोई मार्क्स नहीं कटा। एज पर प्रोबेबिलिटी आपके दो क्वेश्चन सही हुए, तीन क्वेश्चन गलत हुए, तो आपके दो नंबर, दो मार्क्स के दो नंबर मिलेंगे और सही गलत आपके तीन हो चुके हैं, यानी जीरो पॉइंट पिचहत्तर मार्क्स आपका कट चुका है, तो भी आपको एक पॉइंट पच्चीस मार्क्स की जो संभावनाएं हैं वो मार्क्स आपके सही हो चुके हैं। यानी सही मार्क्स बढ़ने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा हैं और मार्क्स कटने की संभावनाएं जो यदि देखें तो माइंड्स के अनुसार कटने की जो नंबर कटने की संभावना है वो जीरो प्रतिशत है। कितना प्रतिशत है? ओनली जीरो प्रतिशत कि आपके मार्क्स कटेंगे तुक्का मारने की वजह से। और यदि आप तुक्का सही मारते हैं तो मार्क्स बढ़ने की जो संभावना है वो 99% है। फिफ्टी अबाउ फिफ्टी परसेंट तो आपके श्योर है कि आपका अबाउ फिफ्टी परसेंट के आपके मार्क्स बढ़ेंगे और नंबर कटने की संभावना कितना प्रतिशत है? जीरो प्रतिशत है। अब आते हैं कि किस प्रकार से तुक्का लगाएं। तो तुक्का लगाने के लिए आप सबसे पहले उसका सिलेबस देखेंगे। अकॉर्डिंग टू सिलेबस के अनुसार यदि आप हिंदी में तुक्का मार रहे हैं तो हिंदी के अनुसार तुक्का मारें, इंग्लिश के तुक्के मार रहे हैं तो इंग्लिश सब्जेक्ट के अनुसार तुक्का मारें, मैथ्स में तुक्का मार रहे हैं तो मैथ्स के सब्जेक्ट के अनुसार मारें, और जीके में यदि आप तुक्का मार रहे हैं तो जीके की जो आपने क्वेश्चन सोल्व किए उनको ध्यान में रखते हुए तुक्का मारें। ऐसे नहीं है कि आप इंग्लिश में तुक्का मार रहे हैं और मैथ्स के क्वेश्चन जो आपने सोल्व किया और उसको आप बेस आधार मानते हुए तुक्का मारना है, नहीं, आपको तुक्का मारना है विचार करते हुए तुक्का मारना है। सबसे पहले फोर ऑप्शंस होते हैं। सबसे पहले आपको वन टू थ्री और फोर, चार ऑप्शन है, उसमें से आपको दो आप श्योर बात होती है, यदि आप तुक्का मारते हैं तो आप दो ऑप्शंस को नेग-, बिल्कुल नेगलेक्ट कर देते हैं। उसके बाद में बचते हैं दो ऑप्शन कि आप ये कन्फ्यूजन हो जाते हैं कि ये आएगा या ये आएगा। इसके लिए आपको क्या करना है, कन्फ्यूजन नहीं होना, जो पहला सोचा चाहे वो गलत है, आपको लग रहा है कि नहीं ये गलत है मैं ये करता हूँ, वो नहीं सोचना है। जो आपने जैसे फर्स्ट सेलेक्ट किया सेकंड और फिर सेलेक्ट किया फोर्थ, तो आपको बिना कुछ सोचे हुए सेकंड के ऊपर आपको क्लिक करना है।
राउंड भरना है, गोला भरना है, कॉलम को भरना है। आपके तुक्के 100% सही निकलेंगे, कारगर साबित होंगे। ये मैं नहीं कहता, ना कोई विशेष कहता, लेकिन ये एग्जाम्स जो क्लियर किया है, जिन्होंने एग्जाम्स क्रैक किया है, हर किसी का ये एक्सपीरियंस बोलता है कि यदि आप कंफ्यूजन हो गए तो जो आपने फर्स्ट पर चूज किया उसी को आप टिक करें, उसी पर आप क्लिक करें। आपका जो तुक्का मारने का तरीका है वो बेस्ट स्ट्रेटजी होगी और आप एग्जाम में 99% एग्जाम्स क्लियर कर पाएंगे तुक्का स्ट्रेटजी द्वारा, तुक्का मारने के सही तरीके द्वारा। और जो मार्क्स कटने की संभावना है वो 0% होती है यदि one upon third negative marking है तो भी। दूसरी बात, आपको क्या करना है, आपको बेसिक लेना है कि पिछली बार क्या कट ऑफ रही थी और उसको देखते हुए उसको देखते हुए हमने कितने क्वेश्चन सोल्व किए और कितने पर तुक्का लगाना चाहिए। यदि आपने जैसे पिछली बार किसी एग्जाम्स की मेरिट 56 रही है, 100 में से 56% मेरिट लिस्ट रही है और आपने 50 क्वेश्चन कर दिए, तो अब आपको कितने मार्क्स और चाहिए? 6 मार्क्स चाहिए आपको। केवल कितने मार्क्स चाहिए? 50 आपने कर चुके हैं, 56 आपकी कट ऑफ रही है, आपको कितने मार्क्स चाहिए? 6 मार्क्स चाहिए। तो आपको तुक्का लगाने के लिए 6 मार्क्स की जगह आपको 12 मार्क्स का काम करके आना है कि आप 12 मार्क्स मिल सकें। इस हिसाब से आपको तुक्का मारना है कि आपके कट पिट करके भी 12 मार्क्स, 12 मार्क्स यानी 12 नंबर का आपका काम हो जाना चाहिए। इस हिसाब से आपको तुक्का मारना है। तुक्का मारने के लिए आपकी जो पिछली कट ऑफ है कोई भी एग्जाम की, वो उसको बेसिक ध्यान में रखना है कि इस कट ऑफ तक जा सकता है और उसी को देखते हुए उसके डबल जो मार्क्स हैं, जैसे 56 है तो आपको 5 या 6 नंबर प्लस में लगा करके आपको तुक्का मारने हैं। आपका एग्जाम 99% श्योरता की तरफ यानी आप क्लियर की तरफ चले जाएंगे। तो ये था बेस्ट स्ट्रैटेजी एग्जाम में सही तुक्का लगाने का। आप इस तुक्के को, फॉर्मूले को अपना कर देखें, आप खुद कहेंगे कि आप बिल्कुल सही आपने ये तुक्का यूज किया। और आप खुद इसको इस वीडियो पर जा करके आप अपना कमेंट्स भी जरूर करना कि हमारे, हमने ये वीडियो देखी और हमारे तुक्का मारा और हमारा एग्जाम क्रैक हो गया। यदि आप घर पर एग्जाम में यदि ये रिस्क नहीं उठाना चाहते तो सबसे पहले आपने मॉक टेस्ट दिया होगा, कोई भी आप मॉक टेस्ट उठा लीजिए, उसमें इस स्ट्रैटेजी को अपनाइए कि किस प्रकार से तुक्का जो मैंने बताया अभी तक, उस तुक्का लगाने के फॉर्मूले को अपनाइए और फिर आप खुद चेक करिए कि आपने कितने मार्क्स एक्स्ट्रा बढ़ाए हैं, कितने मार्क्स आपने एक्स्ट्रा जोड़ लिए हैं कि जो आपके तुक्का लगाने की वजह से बढ़े हैं। तो आप इस एक बड़ी ट्रिक को जरूर अपना कर देखें, आपका कारगर साबित होगा। तो आपको ये तुक्का लगाने की ट्रिक्स कैसी लगी जरूर कमेंट्स करके बताना, और अच्छी लगी है तो वीडियो को जरूर लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। आपने वीडियो यहाँ तक देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।